Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ
पाप बग्गो धम्मपद गाथा नंबर एक सौ इक्कीस, एक सौ बाईस, एक सौ इक्कीस एंड बाईस। ये एक असंयत भिक्खु की कथा है। असंयत भिक्खु, सारे भिक्खु संघ में जैतवन के अंदर एक असंयत भिक्खु होते हैं। असंयत का मतलब है कि उनको संयम नहीं है। क्या करते हैं, जो सामान अपने साथ लेके आते हैं, जहां बैठते हैं वहीं छोड़ देते हैं और सोचते हैं कि विनय का कोई नियम तो बड़ा टूटा नहीं, छोटी सी बात है कि उठा के रख देगा। तो जो सामान जहां से लेते हैं उसको वहीं छोड़ देते हैं, फिर आगे बढ़ जाते हैं। इस तरह से वो सारा सामान कहीं का कहीं पहुंचाते रहते हैं। ये बात भगवान बुद्ध के संज्ञान में आती है। तो क्योंकि भिक्खु इसको सीरियस नहीं ले ले रहे हैं, तब भगवान बुद्ध उनको कहते हैं कि ये जो छोटे छोटे आप जो काम कर रहे हो, जो छोटे छोटे नियम तोड़ रहे हो, इनको छोटा मत समझो, इनको छोटा मत जानो, क्योंकि यही छोटे छोटे जितने भी पाप कर्म हैं इकट्ठे होके एक दिन ये घड़ा भर जाएगा पूरा और ये दुखों में बदल जाएंगे। इसके उलट वो ये कहते हैं कि किसी भी नियम का जब आप पालन करते हो तो वो छोटा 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 सुख होता है, यानी कि छोटा छोटा पुण्य होता है, और ये पुण्य बूंद बूंद करके घड़े में जैसे बारिश में बाहर घड़ा भर जाता है, ऐसे ही ये पुण्य का घड़ा भर जाता है और आपको एक निब्बान प्राप्त हो जाता है, परम सुख प्राप्त हो जाता है। इसको आप छोटा मत समझो। दोनों बात वो कहते हैं और भिक्षुओं को समझाते हैं। गाथा इस प्रकार है। मा वम एथ पापस्य न मंग तंग आगमिष्यति उद बिंदु निपातेन उद कुंभोति पूर्ति बालो पूर्ति पापस्य थोकं थोकंपि आचिनंग। मा वमेत पापस्य, मा वप मा वपेत पापस्य का मतलब है कि जो पाप है उसको अवहेलना मत करो, उसकी वमन मत करो, उसको उल्टा मत करो, यानी कि उसको ऐसा मत करो कि हम इसे कुछ नहीं समझते, उसकी अवहेलना मत करो। जो पाप है, <laughs> माँ का मतलब होता है डोंट, मत करो, और वम का मतलब होता है उल्टा करना, वमेत का मतलब उल्टा ना करें, तो उसकी अवहेलना ना करें। न मंग तंग ए गमिष्यति, कि ये तो जो आएगा ही नहीं या इसका कुछ होगा नहीं, ऐसा ना सोचें, यानी ऐसा ना सोचें कि इससे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, ये तो मेरे पास आएगा ही नहीं।
उद बिंदु निपातेन, उद बिंदु निपातेन, उदक माने पानी होता है, उद बिंदु माने पानी की बूंदें, निपातेन माने निपात होना, नीचे गिरना, यानी बूंद बूंद गिरना। उद कुंभो पी पूर्ति, उद कुंभोपी, कुंभ माने होता है घड़ा, उद माने पालक होता है, यानी कि पानी का घड़ा क्या होता है, पूर्ति, पूरा हो जाता है, यानी बूंद बूंद पानी गिरने से घड़ा पूरा भर जाता है। बालो पूर्ति पापस्य, ऐसे ही जो मूर्ख लोग होते हैं, मूढ़ होते हैं, वो अपने पाप को पूरा भर लेते हैं। थोकंग थोकंपी अचिनंग, थोड़ा थोड़ा करके अचिनंग माने संग्रह कर लेते हैं, इकट्ठा कर लेते हैं। इसकी जो दूसरी कथा है, दूसरी कथा में पापस्य की जगह पुण्यस्य है, यानी कि जो पूर्ण है, पुण्य है, उसके बारे में जिक्र है। मा वम एथ पुण्यस्य न मंग तंग आगमिष्यति उद बिंदु निपातेन उद कुंभ ओपी पूर्ति धीरो पूर्ति पुण्यस्य थोकंग थोकंपी आचिनंग। न मंग तंग आगमिष्यति, मेरे पास नहीं आएगा, यानी कि ये मेरे पास नहीं आएगा। क्या नहीं आएगा? माँ वम एथ पुण्य से, यानी कि जो पुण्य है, ये पुण्य है, ये मेरे पास नहीं आएगा, ऐसी अवहेलना ना करें, ऐसा ना सोचें कि पुण्य मेरे पास नहीं आएगा। उद बिंदु निपातेन, जैसे पानी की बूंद बूंद टपकती है बारिश में खुले घड़े में, उद कुंभोपी पूर्ति, और पानी का घड़ा पूरा भर जाता है। धीरो पूर्ति पुण्य से, ऐसे ही जो धीरा होता है, धीर का मतलब है, आपने देखा होगा धीर गंभीर बोला जाता है, यानी कि जो गंभीर है, जो धीर है, जो मेहनत करने वाला है, उसकी पुण्य की पूर्ति पूरा हो जाता है। थोकंग थोकंपी अचिनंग, थोड़ा थोड़ा काम करेगा वो पुण्य से तो उसका घड़ा भर जाता है। ऐसा उन्होंने इन दो कथाओं में बताया। दोनों ही बातें बताई हैं, निगेटिव भी और पॉजिटिव भी। वो कहते हैं कि आप ये ना समझें कि जो जीवन में आप थोड़ा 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 विनय का नियम तोड़ते हैं या थोड़ा थोड़ा पाप करते हैं, उससे आपका पाप का घड़ा भर नहीं रहा है। बूंद बूंद करके घड़ा भर जाएगा, फूटेगा तो एक साथ कोई बीमारी आएगी या एक साथ मृत्यु आ जाएगी या मौत आ जाएगी या कोई परेशानी घर में आ जाएगी। कोई लगातार शराब पी रहा है, पी रहा पी रहा पी रहा है, तो वो ये ना सोचे कि रिजल्ट नहीं आने वाला है, रिजल्ट तो आएगा। या तो शराब पी के एक्सीडेंट होगा, या शराब पी के गाड़ी में कहीं मारेगा, या नाली में गिरेगा, या लीवर खराब होगा, या कोई बीमारी होगी, या ब्लड प्रेशर हाई होगा, या कुछ ना कुछ होगा। पैसा तो जाएगा ही, सेहत भी जाएगी। या जो आप गुस्सा करते हैं तो गुस्सा करते करते आप ये ना सोचेंगे नुकसान ही होगा, वो बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, शरीर में किसी दिन अटैक दे देगा आपको। या आप अगर ये सोचते हैं कि बच्चा आपका स्कूल में जाता है या बाहर जाता है तो कोई सामान उठा लाता है तो हंसी मजाक में टाल देते हैं, या वो कोई छोटा मोटा झूठ बोलता है तो उसको हंसी मजाक में टाल देते हैं, या कोई बात वो ऐसी करता है जो ठीक नहीं है तो आप कहते हैं कि बच्चा है, इसकी तो माफ़ी है, कोई बात नहीं है, मगर वो बच्चा ही बड़े होकर फिर बड़े बड़े काम करेगा और वो निगेटिव ही करेगा। ऐसे ही वो कहते हैं कि अच्छा काम जो करता है आदत सिखाई जाती है। जैसे किसी बच्चे को अच्छी आदत आपने सिखाई है तो वो ये ना समझे कि छोटी आदत है, ये छोटी आदत ही बाद में जाके बड़ी अच्छी आदत बन जाती है और इनका पुण्य मिलेगा, पूरा परिवार इससे संतुष्ट होगा और खुश होगा।
अगर आप अपने बच्चे को अच्छी तरह से ड्राइविंग सिखाएंगे, साइकिल सिखाएंगे, तो वो आगे जाके कोई एक्सीडेंट नहीं करेगा। मगर आप सोचेंगे कि कोई बात नहीं, ये तो चलता है, बच्चा है, तो वो आगे जाके कोई ना कोई एक्सीडेंट भी कर सकता है। तो इसलिए छोटी छोटी बातें जितनी भी हैं, चाहे वो अच्छी या खराब है, उनको ये ना सोचें कि इनसे मेरा क्या होगा, यानी अच्छी बात है तो इससे क्या फर्क पड़ेगा, छोटी है, और कोई खराब बात है तो इससे क्या फर्क पड़ेगा कि ये छोटी है। जीवन की ये छोटी बातें जब छोटे छोटे बच्चों के साथ होती हैं तो ये बीज होती हैं और बड़े होके इन्हीं का पेड़ बनता है और इन्हीं से फल आता है। अच्छा अगर बोएंगे बीज तो अच्छा फल आएगा, खराब बोएंगे तो खराब आएगा। ये बिल्कुल नेचुरल है, नैसर्गिक है, सज्ञ है, ये ऐसा होता है, ये नियम है। धन्यवाद। धम्मपद गाथा एक सौ उन्नीस और एक सौ बीस, इसकी कथा एक ही है, एक सौ उन्नीस एंड एक सौ बीस। पाप बग्गो पापोपि पस्सति भद्दं याव पापं न पच्चति यदा च पच्चति पापं अथ पापो पापानि पस्सति। भद्दोपि पस्सति पापं याव भद्दं न पच्चति यदा च पच्चति भद्दं अथ भद्दो भद्दानि पस्सति। इसकी जो कथा है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि बहुत सारे सेठ दुनिया में आएंगे, बहुत सारे millionaire, trillionaire, billionaire, अरबपति, खरबपति, करोड़पति दुनिया में आएंगे और जाएंगे, मगर जो नाम अनाथ पिंडक का है ऐसा किसी का नहीं होगा। अनाथ पिंडक अरबपति खरबपति भी था, और जब अरबपति खरबपति नहीं था और सारा व्यापार उसका खत्म हो गया और उसके पास एक दाना भी नहीं था, तब भी अनाथ पिंडक की महिमा उससे ज्यादा थी जब वो अरबपति और खरबपति था। अनाथ पिंडक ने जैतवन आराम, यानी जो जैतवन का विहार था, जैतवन आराम बोलते हैं, जैसे काला राम मंदिर है ऐसे जैतवन आराम मंदिर का मतलब होता है जहां मन का दर्द दूर हो सके, ऐसे ही जैतवन आराम मंदिर हो गया, यानी कि वहां जैतवन, तो जैत का राजकुमार था, जैत राजकुमार बोलते थे। भगवान बुद्ध के लिए एक जगह उसको चाहिए थी जो सावित्री से थोड़ा ना दूर हो ना पास हो और बहुत बड़ी हो। उसको वो बाग बगीचा पसंद आया, उसने वो खरीदना चाहा। राजकुमार को बेइज्जती महसूस हुई कि ये अदना सा आदमी हमारा क्या खरीदेगा। उसका जैत का जो कुमार था जिसका मालिक था, उसने कह दिया कि सोने से जमीन को अगर बिछा दो तो दे दूंगा, नहीं तो यहां से जाओ, ये इसकी कीमत है। और वो गाड़ी भर भर के बताते हैं कि सोने की मोहरें ला ला के उसने बिछाना शुरू किया, थोड़ी जमीन रह गई तो वो फिर जैत ने उसको दे दिया। नाम उसका जैत ही पड़ा, अनाथ पिंडक आराम नहीं नाम उसका पड़ा और ना ही सुदत्त पड़ा। सुदत्त अनाथ पिंडक का नाम था सुदत्त, तो ना ही सुदत्ता राम पड़ा और ना ही अनाथ पिंडक का राम पड़ा, नाम जैतवन आराम ही पड़ा। ये भी एक बड़ी बात है कि खरीदा अनाथ पिंडक ने, खरीदा सुदत्त ने, और नाम उसमें जैत का ही रहा। बेशक बहुत छोटी सी एक जमीन का टुकड़ा उसने दिया तो भी उसके ऊपर नाम उसका रहा।
मगर अनाथ पिंडक का नाम सब जानते हैं। बेशक जैत आराम नाम है, मगर जैत के कुमार को कोई नहीं जानता, नाम जैत चलता है बस उतना ही। क्योंकि अनाथ पिंडक ने धम्म को बढ़ाने के लिए और धम्म को सीखने के लिए सब कुछ अपना दिया। जो उसने कमाया वो सब दिया और जो कमाता रहा वो देता रहा। उसको बड़ा आनंद मिलता था और वो सोतापति फल को प्राप्त हुआ, सोतापन्न हो गया। अनाथ पिंडक ये समझ गया कि ये जो धन है ये तो चलायमान है, आना जाना है, मगर जो मैं डिग्री यहां से लूंगा भगवान बुद्ध से, जो मैं उच्च अवस्था प्राप्त करूंगा, ये मेरी फिक्स है, <laughs> ये मेरी कमाई है। और इस बात को जान के वो लग गया दान में और दान के बल पर ही सोतापनी सोतापतिपन हो गया। ऐसी कहानी अनाथ पिंडक की और सुदत्त की है। आप अगर इतिहास में जाएंगे तो इतिहास में आपने देखा होगा कि बहुत सारे राजा, महाराजा, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति दुनिया में बिखरे पड़े हैं। जिसने बहुत अच्छा काम किया जनता के लिए उसका नाम है, और जिसने बहुत गंदा काम किया जनता के लिए उसके नाम पे थूकते हैं, उसके नाम पे गाली बकते हैं। कोई उसके नाम पे अपने बच्चे का नाम नहीं रखता। और जिन्होंने अच्छा काम किया उनके नाम पे हजारों नाम है। ये अच्छाई का और ये बुराई का अंतर है। आप देखेंगे कि कितने सारे धनवान हुए, उनका कहीं जिक्र तक नहीं आता। आप देखेंगे कि जिन्होंने बड़े बड़े शासन किए, जो बड़े बड़े राजा रहे, महाराजा रहे, उन्होंने जो पाप कर्म किए, उन्होंने जो कमीशन खाए, उन्होंने जो देश को बेचा, उन्होंने जो देश को खाया, उन्होंने जनता को नुकसान पहुंचाया, उन्होंने जनता को मारा, उन्होंने ना अस्पताल खोले, ना उन्होंने कॉलेज खोले, ना उन्होंने जनता को खाना दिया, ना जनता को, बल्कि जनता से टैक्स लेके, कर लेके लूटते रहे, खाते रहे और पैसे को ले लेके भागते रहे। उनके परिवार खत्म हो गए, उनका वंशज नहीं बचा और उनके वंशजों को कभी किसी ने पानी भी नहीं दिया। और वो वंश अपने को छुपा के रखते हैं, यानी बताते भी नहीं है कि हम फलाने राजा के वंशज हैं, क्योंकि पब्लिक मारेगी, क्योंकि राजा ने अच्छा काम नहीं किया। ये हिस्ट्री के, दुनिया के जितने भी तानाशाह रहे हैं या जितने भी क्रूर राजा रहे हैं या जितने भी बेवकूफ राजा रहे हैं या जितने भी शासक रहे हैं, उनकी हिस्ट्री उठा लीजिए, उनके वंशज खत्म हो गए, उनकी जो हायरार्की है वो खत्म हो गई, उनकी जो जो उनकी लिस्ट, जो उनकी जो उनका गोत्र चला आ रहा है वो खत्म हो गई, उनकी लाइनेज खत्म हो गई, उनके कहीं नाम लेवा नहीं है, उनका पता नहीं है। जबकि होना ये चाहिए कि अगर कोई राजा है तो उसके वंशज, फिर उसके वंशज, उसके वंशज, उनका मान सम्मान खूब बढ़ना चाहिए। मगर अच्छे कर्म करने वालों के नाम चलते हैं और खराब कर्म करने वालों के छुप जाते हैं, लोग उनको जूता भी मारने को तैयार नहीं होते हैं। वही बात इस दो जो गाथाएं उनके अंदर भगवान बुद्ध ने बताई है। कैसे बताते हैं?
अनाथ पिंडक के जब दिन खराब हो गए तो अनाथ पिंडक का जो सेवक था, सेवक ने अनाथ पिंडक के भले के लिए अनाथ पिंडक को कहा कि महाराज मालिक, आपने बुद्ध और बुद्ध के भिक्षुओं के ऊपर सारा कुछ लुटा दिया और आप इतने धनवान थे, निर्धन हो गए। मेरी सलाह मानिए, अब आप बुद्ध को और उनके भिक्षुओं को कुछ मत दीजिए, अपना व्यापार कीजिए, फिर से धन धान्य इकट्ठा हो जाएगा। चूंकि वो ना समझ था, इसलिए सुदत्त ने, अनाथ पिंडिक ने उसको बहुत बुरी तरह से डांटा और आइंदा के लिए बिल्कुल मुंह को बंद करने के लिए कहा। उसकी समझ में नहीं आया कि उसने अपने मालिक के भले के लिए ये बात कही थी और मालिक ने उसे इतनी बुरी तरह से डांटा। और ये डांट खाने के बाद में समझने के लिए वो भगवान बुद्ध के पास गया। भगवान बुद्ध से उसने कहा कि मैंने तो मालिक के भले के लिए कहा था, मगर मुझे डांटा और तो मुझे समझ में आता नहीं, आप ही मुझे समझाइए कि मैंने क्या गलत कहा, मैंने तो अपने मालिक के भले के लिए कहा। तब भगवान बुद्ध ने यह गाथा कही, पापोपि पस्सति भद्दंग याव पापंग ने पच्चति। यहां जो शब्द भद्दंग है इसको कह दीजिए भद्रंग लिखा हुआ है, आधा रे पाली में नहीं होता क्योंकि भद्दी है, भद्द प्रदेश और भद्द जो लोग हैं उन्हीं के हिसाब से ही भद्दी है, तो इसको भद्द करके ही पढ़े। आधा रे कहीं नहीं होता, इसलिए पाली में ध्यान है, अगर कहीं भ्रह है तो उसको बही पढ़े। पापोपि पस्सति भद्दंग, यानी पाप भी पस्सति, भद्द जो है, जो भद्द माने जो अच्छा है, कल्याण है, वो पाप को देखता है। पापी को जब तक पाप का फल नहीं मिलता तब तक पाप अच्छा समझता है, ये इसका मतलब है। याव पापंग ने पच्चति, यानी पापी पाप को अच्छा समझता है जब तक उसे पाप का फल पच्चति नहीं होता, पका हुआ नहीं होता, मिलता नहीं है। यदा चे पच्चति पापंग, यदा माने जब और पाप पकता है, अथ पापो पप्पानी पसति, तब वह पाप के फल को देखता है। यानी कि जो पापी है वो पाप के फल को अच्छा ही देखता है। कैसे देखता है? उसको लगता है कि उसने आज कहीं चोरी की, अच्छा किया, उसने लगा कि आज उसने रिश्वत ली, अच्छा किया, उसने कहीं किसी को मारा तो अच्छा किया, उसने किसी को सताया तो अच्छा किया, उसने किसी की जमीन पर कब्जा किया तो अच्छा किया, उसने किसी के अधिकार को छीना तो अच्छा किया, उसने किसी की जगह नौकरी ले ली तो अच्छा किया, उसने किसी का कोई जो आ, मिलने का सामान था उसकी जगह खुद ले ले लिया तो अच्छा किया, जालसाजी हेराफेरी करके। तो पापी को वो फल जो है वो बड़ा अच्छा लगता है उस समय जब वो करता है। मगर जब वो पाप का फल पकता है, कैसे पकता है? अगर आप किसी का नुकसान करेंगे तो आप शांत नहीं रहेंगे, तो दारू पिएंगे, तो आपके घर में आपके बच्चे भी दारू पिएंगे, आप सिगरेट पिएंगे, आप बीड़ी पिएंगे, आप हुक्का पिएंगे, आप इधर उधर अनाप शनाप पैसा लगाएंगे, आप व्यभिचार में जाएंगे, झूठ में जाएंगे, तो आपके बच्चे आपसे लिबर्टी लेके सीखना शुरू कर देंगे। अधिकतर ऐसे जितने भी लोग हैं जो पाप कर्म करते हैं और पाप का काम करते हैं और उनको लगता है कि इसका बड़ा फायदा तुरंत है, उनके बाद में रिजल्ट बहुत आते हैं, उनके परिवार खत्म हो जाते हैं। एक व्यक्ति जो अपनी पोजीशन पर रह के गरीबों का नुकसान करता है, उनकी एफ I R नहीं लिखता या उनको सही से जजमेंट नहीं दे देता या उनका अधिकार नहीं देता या उनको खाना नहीं देता, मैंने आज तक की हिस्ट्री में नहीं देखा कि जो लोग उनका अधिकार मारते हैं उनके घर में शांति है। उनके घर में पाप ही पाप भरा हुआ है, अशांति अशांति भरी हुई है। क्योंकि नंबर दो का पैसा जाता है तो पीछे पीछे ख्याति भी जाती है। बच्चों को, पड़ोसियों को पता रहता है। आजकल तो वैसे भी टेलीफोन का और नेट का जमाना है, कोई घटना होती है तुरंत आ जाती है। मोहल्ले में सब जानते हैं कि ये घर के आदमी के अंदर कितना कमीना है और ये कितना अच्छा है। कहता कोई कुछ नहीं है, मगर सब जानते हैं, इसलिए उसे दूरी बना के रखते हैं। गंदा आदमी है, दूरी बना के रखें। ये दूरी बना के रखना ही उसके पाप कर्म का फल है, क्योंकि उससे कोई मिलना ही पसंद नहीं करता। तो पापी का फल तो पकता है तब उसे पता चलता है, शुरू में पता नहीं चलता। जैसे शराब पीने वाले को शुरू में तो लगता है बड़ा मजा आ रहा है, सर घूमा, दिमाग घूमा, पैर घूमा, ऐसा घूमा वैसा घूमा, मगर जब उसका लीवर खराब होता है, जब उसे घर में कोई पूछता नहीं है, जब मोहल्ले में उसकी इज्जत नहीं रहती, जब उसे लोग अपने यहाँ नहीं बुलाते, रिश्तेदार नहीं उसे पूछते, उसे शराबी कह के उसकी बेइज्जती होती है, तब उसे समझ में आता है कि भाई ये जो मैं शराब पीता हूं इसका पाप का फल तो बड़ा बेकार है। तो इसलिए पापी को पाप का फल पकता है तब पता चलता है। ये बात उन्होंने वहां उनको समझाई। इसके उलट उन्होंने दूसरी बात ये बताई, भद्दोपि पश्यति पापं याव भद्दं न पच्चति, यानी भद्दो भी पाप को देखता है जब तक भद्द नहीं पकता। क्या है, जो अच्छा व्यक्ति है यानी जो कल्याण करने वाला व्यक्ति है वो भी पाप को देखता है। कि कोई अच्छा व्यक्ति है वो देखता है कि भाई ये पाप का काम है, इसको मैं नहीं करूंगा, क्योंकि वो देखता है कि ये जो पाप है ये पाप पकेगा, इसलिए वो उसको देखता है और उसको ग्रहण नहीं करता, उसको दूर कर देता है। तो इसलिए भद्द का पाप पकता नहीं है। और जब भद्द पचता है तो भद्द को भद्दा देखता है। यदा चे पचति भद्दंग अथ भद्दो भद्दानी पश्यति, यदा चे पचति भद्दंग, यानी कि और जब उसकी अच्छाई, कौन सी अच्छाई? ये अच्छाई कि उसने पाप को देखा और पाप को ग्रहण नहीं किया, उसने सिर्फ अच्छाई को देखी और अच्छाई को ग्रहण किया। और ये अच्छाई जब पकती है, क्योंकि पाप भी पकता है और अच्छाई भी पकती है। आप जो पाप कर्म करेंगे उसका भी रिजल्ट आएगा दुखों का, और जब आप अच्छा काम करेंगे, पुण्य कर्म करेंगे तो उसका रिजल्ट आएगा अच्छे का। तो जो अच्छा व्यक्ति होता है, जो भद्र व्यक्ति होता है, वो उसकी अच्छाई को पकते हुए देखता है और वो उसे मिलती है। इसका मतलब ये हुआ कि जो व्यक्ति अच्छा काम करता है वो पाप को भी देखता है और पाप से दूर रहता है, और एक समय में आके उसके अच्छा काम जब फल में बदल जाता है, क्योंकि फल में तो बदलेगा ही, जैसे पाप फल में बदलता है, पाप फल में, ऐसे ही अच्छा जो भद्द है वो भद्द फल में बदलता है। पाप फल और भद्द फल, तो भद्द फल आएगा तो उसका सुख मिलेगा उसको, और उसको देखता है। तो भगवान बुद्ध कहते हैं उस सेवक से जो उनका सेवक था कि ये जो इसने कर्म किए हैं अनाथ पिंडक ने, जो अच्छे कर्म किए हैं, इन अच्छे कर्म का फल उसे मिल रहा है और आगे भी मिलेगा। ये सब उसके इकट्ठे हो रहे हैं। धन का आना जाना कोई अच्छे और खराब फल में नहीं आता, मगर जो उसका मन शुद्ध है और निर्मल है और जो साफ हो चुका है वो उसका सुख देता है। सुख जो आता है मन में आता है। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami।
Buddham saranam gacchami।
Dhammam saranam gacchami।
Dhammam saranam gacchami।
Sangham saranam gacchami।
Sangham saranam gacchami।
Dutiyampi buddham saranam gacchami।
Dutiyampi buddham saranam gacchami।
Dutiyampi dhammam saranam gacchami।
Dutiyampi dhammam saranam gacchami।
Dutiyampi sangham saranam gacchami।
Dutiyampi sangham saranam गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु। कामेश मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं समादियामि।
कामेषु मिच्छचरविरमणि सिक्खापदं समादियामि। कामेषु मिच्छचरविरमणि।
कामेश मिच्छाचार वीरमणि।